हेलो दोस्तों, मैं कंवल आप सबका स्वागत करता हूं आज के स्पेशल लेक्चर में, जहां पर हम JAINISM का one stop solution मैं आपके लिए लेके आया हूं। अगर आप पिछले 10 साल के पेपर उठा के देखते हैं तो हर एक चीज़ आपको कवर्ड मिलेगी। अलॉन्ग साइड अगले 4 से 5 साल के लिए भी ये जो आज का लेक्चर है वो रेलेवेंट रहेगा, क्योंकि हर एक टॉपिक जहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है या अगला जो टॉपिक जहां से क्वेश्चन आएगा वो मैंने इस लेक्चर के अंदर चीज़ कवर करने की कोशिश की है। तो मैं आशा करता हूं इस लेक्चर को आप देखते हुए सारी JAINISM को समझेंगे, क्या क्या चीज़ समझनी है, क्या रटनी है। जहां पर मैं स्टार मार्क करूंगा वो आप रटेंगे, और जो जहां पर मैं कहूंगा कि आप इसको छोड़ के जा सकते हैं तो उसको आप लीव भी करेंगे, क्योंकि ये समझिए कि पेपर के अंदर आपको बाकी भी सारी चीज़ें करनी है। यहाँ पर मैं लेक्चर मेरा इंपार्ट करने का फ़ायदा तभी होगा कि आपको ये पता लगे कि क्या चीज़ रटनी है, क्या छोड़नी है और क्या बहुत ज़रूरी है पेपर के लिए। तो आइए इस लेक्चर को शुरू करते हैं। सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है, आपको पता होगा कि मेरे द्वारा स्पेशल एक Prelims के रिलेटेड क्रैश कोर्स चलता है, तो वो कल से यानी कि थर्ड ऑफ अप्रैल से शुरू होने जा रहा है। We will start with modern Indian history. यहां पर हमारे पास टोटल 11 लेक्चर्स होंगे, जहां पर प्री पॉइंट ऑफ व्यू से जो जो हर एक चीज इंपॉर्टेंट है जो कि इस साल पेपर के लिए रेलेवेंट है, alongside full coverage of modern Indian history in pointer form आपको प्रोवाइड करने की कोशिश की जाएगी। तो थर्ड से लेके थर्टींथ ऑफ अप्रैल तक हमारे पास मॉडर्न हिस्ट्री चलेगी, और फिर फोर्टीन्थ अप्रैल से लेके अगली 12 क्लासेस में हम in detail ancient, medieval and art and culture को कवर करने की कोशिश करेंगे। सो अगले पूरे एक महीने हमारे पास हिस्ट्री का क्रैश कोर्स चलेगा, और इस कोर्स को ज़्यादातर ज़्यादातर बच्चों को पहुंचाने के लिए, ताकि हर एक बच्चा इस कोर्स का फायदा उठा सके और इस बार के लिए जो Prelims है उसके लिए हिस्ट्री को लेके एटलीस्ट निश्चिंत हो सके। तो इसके जो प्राइस है जो इनिशियली 2200 था, 2199 था, तो उसको 30% कट डाउन करते हुए अब जो प्राइसिंग है वो 1799। तो ये लोएस्ट प्राइस है जिसके ऊपर हम इस कोर्स को ऑफर कर रहे हैं। कल से मॉडर्न हिस्ट्री का जो कोर्स है वो शुरू होगा and from the fourteen of April ancient medieval art and culture का कोर्स शुरू होगा। तो अगर आप चाहते हैं अपनी हिस्ट्री को और भी बेहतर बनाना तो आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। JAINISM का लेक्चर आप अभी देखेंगे, बुद्धिज्म का मैं पहले डिलीवर कर चुका हूं, तो उससे भी आप क्वालिटी का अंदाज़ा लगा सकते हैं अगर आप मेरे को नहीं जा, जानते या कभी आपने मेरे से हिस्ट्री नहीं पढ़ी है। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले JAINISM की बात करते हैं। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि पिछले कुछ सालों में JAINISM से क्वेश्चन किस तरह से पूछे गए हैं। सबसे बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं फिलॉसफी के बारे में कि JAINISM की फिलॉसफी क्या है, कि इनका भगवान के ऊपर क्या कंसेप्ट है, इनका सोल के ऊपर क्या कंसेप्ट है, वगैरह वगैरह। दूसरा आएगा इनके लिटरेचर के ऊपर।
जैसे इनके अंदर भी काफी सारे पुराण लिखे गए हैं, इनके अंदर भी काफी सारे सूत्रास लिखे गए हैं, तो इनमें से कोई ना कोई नाम उठा के आपको पेपर के अंदर पूछा जाता है कि क्या ये जो पुराण है या सूत्र है किस धर्म को बिलोंग करता है, हिंदुइज्म को, बुद्धिज्म को, JAINISM को। और ये जो क्वेश्चन होते हैं ज्यादातर डिफिकल्ट कैटेगरी में आते हैं क्योंकि ज्यादातर बच्चे इसको छोड़ के आएंगे, तो हमारे पास यहाँ पर एक एज बन जाएगा कि हम इसको अटेम्प्ट करते हुए अपनी मेरिट को इंश्योर करें। फिलॉसफी के जो क्वेश्चंस हैं वो रिलेटिवली इजी हैं क्योंकि हर एक बच्चा करके जाएगा, पर यहाँ पर हमारे पास एक एज है। तीसरे नंबर के ऊपर क्वेश्चन आएंगे सेक्ट्स में से। पिछले कुछ सालों में यहाँ पर जैसे कि मूर्ता, मूर्ति पूजकास, स्थानकावासी, इन, इनका नाम उठाते हुए अगर आपको पता होगा ये श्वेतांबर के सबसेक्ट्स हैं JAINISM के अंदर, तो इनमें से क्वेश्चन पूछा गया और ये ज्यादातर बच्चे इसको छोड़ के जाते हैं, तो ये भी डिफिकल्ट कैटेगरी में आएंगे। तो यहां पर भी हमारे पास एक एक्स्ट्रा एज आ जाएगा कि हम अपने क्वेश्चंस को वहां पर जाके सही कर सकें। उसके अलावा जो बेसिक टर्मिनोलॉजी है जैसे कि साले खाना, या फिर अगर हम बात करें कि मॉन्क्स जो जैन मॉन्क्स हैं उनके बारे में तो हमने बात कर ली, उन बंदों का क्या है जो JAINISM के अंदर सारे व्रतों को जो जिनको हम महाव्रत कहते हैं, पांच जो वॉज हैं JAINISM के अंदर, उस तरह से हम बात कर सकते हैं कि ले फॉलोअर्स को क्या कहा जाता है, तो उनका भी एक टर्म है। तो ऐसी जो बेसिक टर्मिनोलॉजी है यहां से भी क्वेश्चन बहुत बार हमारे को देखने को मिलता है, तो इसको भी आज हम पूरे इन डिटेल कवर करने की कोशिश करेंगे। अलॉन्ग साइड जितनी अदर रेलिवेंट इंफॉर्मेशन होगी वो इस पूरे लेक्चर में कवर होगी, तो ध्यान से सुनना, ये जो पूरा लेक्चर है आपका वन स्टॉप सोल्यूशन बन जाएगा। तो आइए आगे चलते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें कि JAINISM के अंदर ये जो शब्द है जैन, जिना, ये आया कहां से, तो बेसिक आपने ये जो JAINISM, अ, सुना होगा वो है महावीर, जो हमारे लॉर्ड महावीरा हैं, जो कि 24 में तीर्थंकर थे JAINISM के अंदर। तो JAINISM लॉर्ड महावीरा ने ना शुरू करते हुए बल्कि फर्स्ट से लेके ट्वेंटी थर्ड तक जो हमारे पास इनके गुरु रहे हैं, जो इनके जिन्नास रहे हैं, जिनको कहा जाता है कॉन्करर्स। कॉन्करर्स का मतलब है जिन्होंने अपने सारे सेंसेस के ऊपर विजय पाते हुए उनको कॉन्कर करते हुए भगवान की उपाधि को प्राप्त किया है। अब यहां पर आपको कंफ्यूजन, कंफ्यूजिंग होगा कि जो भगवान का कंसेप्ट है क्या JAINISM के अंदर उसको माना जाता है, अगर नहीं माना जाता तो जिन्ना के रिगार्डिंग उसको क्या देखा जाता है, तो इन सारी चीजों को भी हम कवर करेंगे। So the word Jain is derived from Jina और Jaina which means the conqueror, और जितने भी इनके तीर्थंकर हैं उनको जिना के नाम से ही जाना गया है। So JAINISM does not have a single founder.
Instead, they believe that the truth comes to the world in difficult and different times by a teacher who shows the way और तीर्थंकर। जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पर 24 में तीर्थंकर जो हमारे पास है लॉर्ड महावीरा, उन्होंने JAINISM को एक तरह से इंस्टीट्यूशनलाइज किया। पहले भी 23 तीर्थंकर रह चुके हैं। अब जो लॉर्ड महावीरा हैं वो लॉर्ड बुद्धा के ही कंटेम्परेरी थे। उसी टाइम पीरियड 6 सेंचुरी बीसी के आसपास आपको इनका आगमन देखने को मिलता है। तो अगर कल को आ जाए कि, अ, JAINISM और Buddhism they are contemporary religions to each other, तो ऐसा नहीं है। JAINISM बहुत पुराना धर्म है, बुद्धिज्म की अगर हम बात करें वो रिलेटिवली न्यूअर है। यहां पर अगर हम बात करें कि फर्स्ट से लेके 23 तीर्थंकर तक वो 4 वॉस को मानते थे, और जब हम 24वें तीर्थंकर जो कि हमारे पास लॉर्ड महावीरा है, उन्होंने फिफ्थ वॉ को ऐड किया जो कि था ब्रह्मचर्य। जब आप दिगंबर्स और श्वेतांबर्स की बात करते हैं तो वो भी इस कंसेप्ट को लेके उनके बीच में विवाद है कि क्या ये जो ब्रह्मचर्य का कंसेप्ट है एक सेक्ट हमारे पास मानेगा और दूसरा सेक्ट इसको नहीं मानेगा। जब हम सेक्ट्स के आगे बात करेंगे तो वहां पर जाके आप देख लेना, अभी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। ये हमारा बेसिक बात होगी कि कहां से JAINISM की शुरुआत हुई, JAINISM शब्द आया कहां से, इनके गुरुओं को क्या कहा जाता है, बेसिक टर्मिनोलॉजी। उसके बाद हम बात करें इनके लिटरेचर के बारे में। अब देखिए कोई भी धर्म है उसके बारे में हमारे को कहां से पता लगेगा, उसके लिटरेचर के बारे में। और यहां पर आप देखोगे कि इनिशियली आपको पता होगा कि JAINISM के अंदर वर्ल्डली जो पोजेशंस है उसको रखने की मनाही थी। तो इसी वजह से वो मानते थे कि अगर किसी किताब में हमने अपनी नॉलेज को संजो के रख लिया, वहां पर अपनी नॉलेज को रख लिया, फिर वो किताब हम अगर अपने पास रखने लग जाएंगे तो वो भी एक तरह का पोजेशन काउंट होगा। इसी वजह से बहुत लंबे टाइम तक किसी भी किताब को, किसी भी ग्रंथ को JAINISM के अंदर लिखा ही नहीं गया। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है कि अगर आ जाए कि from the earliest times there were scriptures related to JAINISM, तो वो चीज गलत होगी, क्योंकि बुक्स को, स्क्रिप्चर्स को JAINISM के अंदर इनिशियली एज अ पोजेशन माना गया और पोजेशंस जो हमारे JAINISM के अंदर वो प्रोहिबिटेड है। पर जैसे जैसे जैन मंक्स ने ये समझा कि अगर हम अपने जो नॉलेज है, अपनी जो लॉर्ड महावीरा की टीचिंग्स है उसको अगर नहीं संजो के रखेंगे तो विद द टाइम वो लॉस्ट हो जाएंगे। इसी वजह से विद द टाइम उन्होंने लिखना शुरू किया और इसी वजह से दिगंबर्स और श्वेतांबर्स के बीच में भी एक तरह का ये डिविजन्स बना कि दिगंबर्स मानते थे कि पोजेशंस नहीं होने चाहिए, बुक्स की पोजेशन भी, and on the other and side Shvetambars मानते थे कि अगर हम अपने धर्म ग्रंथों को अपने पास रखेंगे तो हमारे धर्म के बेटरमेंट के लिए ही है, उसके अगेंस्ट हम नहीं जाएंगे। तो ये बेसिक डिवीजन है। पर फिर भी अगर हम इनिशियली बात करें तो JAINISM के अंदर लिटरेचर को ओरल ट्रेडिशन की तरह आगे कन्वे किया जाता था। जैसे हम वेदों की बात करते हैं तो वहां पर भी यही कंसेप्ट था कि बहुत लंबे टाइम तक सिर्फ वेद बोल के सुना के समझाए जाते थे, आगे पीढ़ियों को ट्रांसमिट किया जाते थे। उसी तरह से JAINISM के अंदर भी यही कंसेप्ट था। पर विद द टाइम जैसे जैसे लोगों को, अ, जरूरत लगी तो विद द टाइम चीज चेंज हुई।
सो ये चीज आप ध्यान में रखेंगे that initially they were preserved as an oral tradition, but later they were collected and recorded. In olden times, monks strictly followed the great five vows of JAINISM and even the religious scriptures were considered as possessions and therefore knowledge of the religion was never documented. पर with the time वो हमारे पास देखने को मिलता है। तो यहाँ पर हम बात करें इनके धर्म ग्रंथों को क्या कहा जाता है, तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। अगमा, अगमा का मतलब होता है कि वो टीचिंग्स जो कि सीधा लॉर्ड महावीरा जी के द्वारा बोली गई थी और उनको फिर जब आगे कंपाइल किया गया तो उनको कहा जाता है अगमा। अगर हम अगम्स की बात करें तो ये श्वेतांबर्स के धर्म ग्रंथ है। On the other hand side अगर हम दिगंबर्स की बात करें तो उनके धर्म ग्रंथों को माना जाता है सिद्धांता। अब ये कारण क्यों है? ये जो अगमास की कंपाइलेशन है ये लिखी गई थी during the second, second Jaina council Vallabhi के अंदर, और उस टाइम के अंदर अगमास को जब लिखा गया तो दिगंबर्स ने कहा कि जो ओरिजिनल नॉलेज थी जो लॉर्ड महावीरा ने बताई थी वो बहुत पहले ही लॉस्ट हो चुकी है, तो जो अभी हम लिख रहे हैं वो सही नॉलेज नहीं है। इसी वजह से हमारे को दो तरह के ग्रंथ देखने को मिलेंगे। कई जगह के ऊपर आपको सिद्धांत और अगमा लिखा हुआ मिलेगा कि ये दोनों एक ही हैं, पर थोड़ा बहुत डिफरेंस है। अगमास के अगर हम बात करें वो श्वेतांबर्स के द्वारा माना जाता है, और अगर हम दिगंबर्स की बात करें तो वो सिद्धांतास एज अ स्क्रिप्चर्स को मानते हैं। आप अगर इतना ज्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहते तो सिर्फ इतना याद रख लेना कि कल को आए सिद्धांत और अगमा वो किस धर्म को बिलोंग करते हैं, तो उसका आंसर होगा JAINISM। So they came to us as a tradition and these earliest texts are in a eastern dialect of Prakrit known as Ardhamagadhi. आपको पता होगा कि अगर हम बुद्धिज्म की बात करें तो उसको पाली लैंग्वेज में प्रमोट किया जाता था, और अगर हम JAINISM की बात करें तो उसको मगधी में या फिर प्राकृत में प्रो-, अ, प्रमोट किया जाता था। तो ये बेसिक इंफॉर्मेशन है वो आप ध्यान में रखें। And these compilations are considered to be fluid and flexible as according to the changing times, and the easiest of these Agamas are considered to be as old as 5th or 6th century C. और इसी वजह से दिगंबर्स ने कहा था कि ये क्योंकि विद द टाइम बहुत ज्यादा चेंज हो चुके हैं और ये ओरिजिनल इंफॉर्मेशन नहीं है जो लॉर्ड महावीरा ने कही थी, इस वजह से हम इनको मानने से मना करते हैं। So compilation such as Acharanga Sutra, Sutra Kirtangana and the Kalpa Sutra are regarded as earliest text. अब बहुत साल पहले क्वेश्चन आया था, वहां पर कल्प सूत्रा के बारे में लिखा गया था, 2 से 3 इंपॉर्टेंट टेक्स्ट लिखे गए थे और वहां पर पूछा गया था ये किस धर्म को बिलोंग करते हैं, तो सिंपल वहां पर आंसर था JAINISM।
अब देखिए, अगर आप पूरे जैना लिटरेचर को नेट के ऊपर सर्च करने जाएंगे, वहां पर लगभग 50 से 60 आपको किताबें मिल जाएंगी। अब वो 50 से 60 किताबें याद रखना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, तो मैं आपसे सिर्फ इतना रिक्वेस्ट करूंगा कि इस पीडीएफ जो भी आपको मिलेगी या पीपीटी के अंदर जितने भी टेक्स्ट मेंशन्ड है, जैसे यहाँ पर हमारे पास 3 आ गए, अचरंग सूत्र, सूत्रकृत गणा एंड कल्प सूत्र, सिर्फ इन 3 को ध्यान में रख लीजिए। और विद द टाइम लगभग 5 से 7 और टेक्स्ट आएंगे आपका, सिर्फ आपको वो 10 टेक्स्ट ध्यान में रखने हैं। इन्हीं में से क्वेश्चन आएगा, अगर इससे बाहर आए तो बहुत आराम से छोड़ के आ सकते हैं, क्योंकि वो लीस्ट इंपॉर्टेंट होंगे, वो हर एक बच्चे को नहीं आते होंगे। 100 में से सिर्फ एक आधा बच्चा कोई होगा, पर अगर आप इनमें इनको करके जाएंगे तो वहां पर आप जो 10-20 बच्चों को आते होंगे उस मेरिट लिस्ट में आप आ जाएंगे। और मेरा जो यहाँ पर जो काम है वो है आपके प्री की मेरिट को क्लियर करवाना, आपकी कट ऑफ को क्लियर करवाना, और वो मैं आपको वादा कर सकता हूं कि वो हो जाएगा अगर आप मेरी बताई हुई बातों के ऊपर चलेंगे। तो यहाँ पर 3 हमारे पास है, दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, अचरंग सूत्रगणा, सूत्रकृतगणा एंड कल्प सूत्र, और यहां से ही पिछ-, पिछली बार क्वेश्चन पूछा भी गया था। उसके बाद हम बात करें कि ये जो पूरे अगमास की इंफॉर्मेशन है जो श्वेतांबर्स के द्वारा मानी जाती है कि ये कहां से आई थी। अगर हम लॉर्ड महावीरा की बात करें तो उनके जो इमीडिएट डिसाइपल्स हैं तो उनको कहा जाता है गंधारास। तो ये जो शब्द है ये आपको ध्यान में रखना है कि लॉर्ड महावीरा के जो इमीडिएट डिसाइपल्स हैं उनको क्या, क्या कहा जाता है, एंड उनके द्वारा ही ये जो अगमास है उसको कंपाइल किया गया था। अब गंधारास बनने के लिए क्या प्री रिक्विजिट था, तो ये था कि अगर किसी बंदे को, अगर किसी व्यक्ति को पूरी कंप्लीट नॉलेज अटेन हो जाए तो उसको मिल जाएगा केवल ज्ञान। जब हम महावीरा जी की बात करते हैं तो वो भी इस स्टेज से गुजरे थे, उन्होंने भी केवल ज्ञान को प्राप्त किया था, उसके बाद वो तीर्थंकर बने थे, उसके बाद वो JAINISM के अंदर एनलाइटनमेंट उन्होंने प्राप्त की थी। So Lord Mahavira's immediate disciples are known as Gandharas and all these Gandharas possessed perfect knowledge जो कि है केवल ज्ञान। They orally compiled the direct teachings of Lord Mahavira into 12 main texts called as sutras. These are collected as angas, जो अभी मैं आपको करवा के आया हूं, या फिर agamas, and are the oldest religious scripture of Jaina literature. देखो यहाँ पर मैं आप नो डाउट आपको थोड़ा डिटेल में करवाने की कोशिश कर रहा हूं, पर अगर आपको इसका 50% भी याद रह गया तो वहां पर आपका क्वेश्चन सही हो जाएगा। Monks also wrote further expanding the subject matter defined in these angas, which came to be known as Ang Bhasyas, meaning outside of angas. तो इसके अंदर और भी ज्यादा आगे डिवीजन है, जैसे 12 उपंगास है, 10 प्राकरण है, पर ये आपको कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है। जो पिछली बार पिछले पेज के ऊपर मैंने आपको 3 टेक्स्ट करवाए, उसके अलावा अंगास, सिद्धांतास, बस ये जो कुछ शब्द हैं वो ध्यान में रख लेना, यहां से ही क्वेश्चन आएगा और वहां पर जाके आपका सॉल्व हो जाएगा। उसके अलावा जो मैंने आपको गंधारास का कंसेप्ट समझाया कि जो लॉर्ड महावीरा है उनके इमीडिएट डिसाइपल्स को गंधारास कहा जाता है, और वो कौन होते थे जिनको परफेक्ट नॉलेज, जिसको कहा जाता है केवल ज्ञान, वो प्राप्त किया था। तो ये बेसिक है जिन्होंने आगे चल के अगमास को लिखा। उसके बाद हम बात करें जो अगले और सूत्र लिखे गए हैं, छह हमारे पास छह सूत्र हैं, चार मूल सूत्र हैं, subject matter describe for monks and nuns only and not for common people. तो यहां से ये याद रखना कि ये जो सूत्र है ये किन के लिए है, ये सिर्फ और सिर्फ मॉन्क्स एंड नन्स के लिए है और आम बंदों के लिए, आम जो बंदे JAINISM के अंदर है उनके लिए नहीं है। Number of individual text such as Nandi Sutra and Anuyog Dwara. अब देखो यहां पर बहुत सारे सूत्र हैं, यहां पर बहुत सारे द्वारा, ज्यादा द्वारा लिखे गए हैं पूरे JAINISM के अंदर, पर सिर्फ मैंने आपको पीपीटी के अंदर दो लिखे हुए दिखाए हैं, तो सिर्फ और सिर्फ इतना याद रख लेना, ये ना हो कि कल को इन दोनों में से क्वेश्चन आए और वो भी आपका गलत हो जाए, तो फिर मेरे को काफी ज्यादा बुरा लगेगा, दुख लगेगा, क्योंकि इतनी मेहनत के बाद अगर मैं हर एक चीज को पिन पॉइंट करके आपको दे रहा हूं कि सिर्फ इतना ध्यान रख लो, तो वो फिर आपका काम बनता है कि आप इतना रख सकें। तो वो छेद सूत्र, मूल सूत्र कल को आए तो याद रखना JAINISM के रिलेटेड है, एंड नंदी सूत्र एंड अनुयोग द्वारा। मोस्ट प्रोबेबली अगर अगली बार कोई JAINISM रिलेटेड टेक्स्ट वहां पर पूछा जाएगा, लिटरेचर पूछा जाएगा, तो नियोग द्वारा वहां पर पक्का होगा कि ये किस धर्म से रिलेटेड है, तो उसका आंसर होगा JAINISM। उसके बाद Digambars considered the original Angas had been lost for centuries, ये सारा कुछ मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं। Thus they have different canons known as Siddhanta. तो कल को अगर आ जाए सिद्धांतास और अंगास के बीच में क्या डिफरेंस है, तो मोस्ट प्रोबेबली ये 100 में से सिर्फ 2 या 3 बच्चों को आता होगा, पर अब ये आपको भी आना चाहिए क्योंकि ये चीज जो कंसेप्ट है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड तत्वर्त सूत्र, तो देखो पहले हमने नंदी सूत्र किया और दूसरा जो हम सूत्र कर रहे हैं वो तत्वर्त सूत्र। It contains the main doctrine of the Jaina faith, though the two main sects have slightly different versions, पर आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि जो तत्वर्त सूत्र है वो किस धर्म को बिलोंग करता है। उसके बाद नॉन कैनिकल टेक्स्ट जो कि और विद द टाइम लिखे गए, they are partly in dialects of Prakrit and partly in Sanskrit, आपको कुछ भी याद नहीं रखना। डिफरेंट लैंग्वेजेस है जैसे कि प्राकृत, संस्कृत, कन्नड़, अपार भ्रमसा, ये हर एक लैंग्वेज के अंदर विद द टाइम लिखा गया। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट नॉन कैनिकल वर्क्स हैं, मतलब कि धर्म ग्रंथ नहीं है पर विद द टाइम जैसे जैसे JAINISM के बारे में किताबें लिखी जाने लगी तो उसको कहा जाता है नॉन कैननिकल टेक्स्ट। यहां पर अगर आप देखोगे ये जो परिशिष्ट परवाना है, यहां में क्वेश्चन पूछा गया था, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि पिछले कुछ टाइम पहले कल्प सूत्रा के बारे में क्वेश्चन था, तो उसके अगले साल था परिशिष्ट परवना के बारे में कि ये जो शब्द है, ये जो वर्क है कि किस धर्म से रिलेटेड है, तो उसका आंसर था JAINISM। तो यहां पर सिर्फ मैं आपको चार दे रहा हूं, आदि पुराणा, Harivamsa Purana and Trishikala Mahapurana. ये सिर्फ चार ध्यान में रख लेना। उसके अलावा जो पहले हमने पांच या छह किए हैं, टोटल आपके पास इन टोटल टेन लिटरेचर वर्क्स है जो कि आपको ध्यान में रखने हैं, इन्हीं में से क्वेश्चन आएगा। सो यहां पर एक कंसेप्ट है समावसराना का, इसको ध्यान से समझना, कल को ये स्टैंड अलोन टर्मिनोलॉजी की तरह भी पूछा जा सकता है। अब JAINISM के अंदर माना जाता है कि चौबीस हमारे पास गुरु हैं, चौबीस तीर्थंकर हैं, और हर एक जो गुरु है वो सेम तरह की नॉलेज को इम्पार्ट करता है, सेम तरह का वैल्यू सिस्टम रखता है और सेम तरह की बातें करता है। और जब वो एनलाइटनमेंट की स्टेज के ऊपर पहुंचते हैं तो उसके बाद उनका प्रोसेस क्या रहता है, उसके अंदर जो दिगंबर्स हैं श्वेतांबर्स के बीच में थोड़ी बहुत डिवीजन है। पर सबसे पहले अगर हम बात करें, ये जो प्रोसेस है एनलाइटनमेंट को प्राप्त करने का, इसको कहा जाता है समावसराना। So whenever a person or a Jaina monk, when he reaches enlightenment, when he reaches omniscience and he makes the Divya Dhvani, कि ओम तरह की एक शब्द है जब वो अपने मुंह से उच्चारण करते हैं, divine sound through which he transmits his teachings to all sentiments beings, this process is called as Samavasarana. सिर्फ इतना कंसेप्ट आपको ध्यान में रखना है। तो अब देखते हैं कि दिगंबर्स और श्वेतांबर्स के हिसाब से इनमें क्या वेरिएंस है, क्या डिफरेंस है। अगर हम सबसे पहले दिगंबर्स की बात करें तो वो मानते हैं कि ये जो टोन है, ओम टोन है, ये अनआर्टिकुलेटेड साउंड है, इसमें कोई भी शब्द नहीं है, सिर्फ एक ध्वनि है, जैसे कि मैंने पहले आपको बताया, which is monotone and can be compared to the sound of Om. But on the other hand side अगर हम श्वेतांबर्स की बात करें, वो मानते हैं कि ये जो ध्वनि है ये डिवाइन है एंड इसमें सिर्फ शब्द, सॉरी, इसमें सिर्फ साउंड नहीं है, पर उसी के साथ साथ इसमें शब्द भी है, ये आर्टिकुलेटेड है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, because all living beings can hear it. It is considered to be a human language that takes the form of Ardh Magadhi Prakrit. तो बेसिक क्या है कि जो कंसेप्ट है समावसरना का, कि जब भी कोई लिविंग बीइंग एनलाइटनमेंट की स्टेज को प्राप्त करेगा तो वो अपने अंदर से एक ध्वनि निकालेगा, एक डिवाइन साउंड निकालेगा। दिगंबर्स ये मानते हैं कि ये जो जब ये ध्वनि निकाली जाती है ये ओम तरह की है, इसमें कोई भी शब्द नहीं है, ये अनआर्टिकुलेटेड है। On the other hand side अगर हम श्वेतांबर्स की बात करते हैं तो वो मानते हैं इस शब्द के साथ साथ प्रॉपर लैंग्वेज भी निकलती है, और वो क्योंकि इंसानों को समझानी है, पूरी टीचिंग्स बतानी है, तो वो अर्ध मगधी प्रकृत का फॉर्म लेती है। सिर्फ इतना कंसेप्ट है, इतनी ज़्यादा डिटेल में नहीं पूछा जाएगा, ये बहुत ज़्यादा डिटेल में है ताकि ये लेक्चर अगले चार पाँच साल तक भी रेलिवेंट रहे। पर आपका अगर आपको सिर्फ समावसरना का जो कंसेप्ट है वो समझ में आ गया, so it is very well and good, इससे आपका काम हो जाएगा।
उसके बाद हम बात करते हैं वर्धमान महावीरा जी के बारे में। इनके बारे में आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। हमारे पास ये चौबीसवें तीर्थंकर या फिर जिना थे। इनके जो और नाम है वो है सबसे पहले जितेंद्रिया, जिसका मतलब है one who has conquered all his inner desires, and Arihant who possesses Avadhyana super human insight and cognition. तो ये दो से तीन नाम है, आपको रटने की जरूरत नहीं है, बेसिक एक दो बार पढ़ोगे तो आपको ध्यान में रह जाएगा। अगर इनके जन्म की बात करें, so he is contemporary to Buddha and इनका जो जन्म है वो कुंदाग्राम के पास वैशाली के आसपास हुआ। अब देखो यहाँ 2015 और 2016 में क्वेश्चन आया था कि बुद्धा जी के बारे में देते हुए सामने से चार महाजनपद दे दिए गए थे और आपने बताना था कि बुद्धा ने अपने जीवन काल के अंदर इनमें से किन जो महाजनपद है वहां पर जाके उन्होंने विजिट किया। तो कल को यह भी आ सकता है कि अगर हम लॉर्ड महावीरा जी की बात करते हैं तो कौन-कौन से महाजनपद उनसे रिलेटेड थे। तो सबसे पहले जो उनका जन्म स्थान है वैशाली के आसपास, कुंदाग्राम नियर वैशाली, तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये हम, हम यहाँ पर किस महाजनपद की बात कर रहे हैं। ये जो महाजनपद से रिलेटेड है ये आपका होमवर्क है, ताकि मैं चाहता हूं आप खुद से भी थोड़ी बहुत मेहनत करें और आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है कि ये जो कुंदाग्राम या फिर वैशाली की बात कर रहे हैं ये किस महाजनपद को रिप्रेजेंट करता है। उसी के साथ साथ अगर हम लॉर्ड महावीरा जी के मृत्यु की बात करें तो वो है पावापुरी के अंदर। आपको ये भी बताना है कि ये जो पावापुरी पटना के आसपास का शहर है ये किस महाजनपद को बिलोंग करता है। तो दो चीजें आपने बतानी है कि उनके जन्म का महाजनपद कौन सा है और उनके मृत्यु का महाजनपद कौन सा है। विद द टाइम एक दो दिन के बाद मैं कमेंट सेक्शन के अंदर पिन करते हुए इन महाजनपद के बारे में बता भी दूंगा। यहाँ पर होमवर्क देने का जो बेसिक पर्पस वो सिर्फ इतना है ताकि आप खुद से थोड़ा बहुत पढ़ें, ताकि आपको महाजनपद भी साथ में रिवाइज हो जाए। और उसी के साथ साथ जो जितने भी महाजनपद के अंदर वो गए वहां पर उन्होंने प्रीच किया वो आगे मैं आपको बता दूंगा। सो विद द टाइम अगर इनके पिताजी की बात करें, he was a son of king Siddhartha, chief of Gyantriya clan and queen Trishala. तीस साल की उम्र में इन्होंने अपने जो घर बार को उसको छोड़ा and he attain enlightenment at the age of 42 at the banks of Rijupalika river. अगर आप कल को एसएससी टाइप या फिर स्टेट पीसीएस देने जा रहे हैं तो वहां पर ऐसी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए, पर UPSC के हिसाब से आप ऐसे इंफॉर्मेशन को लीव आउट कर सकते हैं, वो रिक्वायर्ड नहीं है। Outside the town and the fields of a householder not Samagga and he attained Keval Jnana. ये सारा कुछ मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। He passed away and became Siddha fully liberated at the age of 72 at Pavapuri. आपको यहाँ पर बताना है कि महाजनपद यहाँ पर कौन सा है। अपने पूरे जीवन काल में जिन जिन वो महाजनपद के अंदर गए जहां पर जाके उन्होंने प्रीच किया, सबसे पहले कुशाला, मगधा, मिथिलैंड, चंपा, ये चार महाजनपद ध्यान में रख लेना क्योंकि बुद्धिज्म के बारे में ये पूछा जा सक जा चुका है। अगला जो टफ क्वेश्चन बनेगा वो JAINISM में से है, तो अगर कल को आ जाए तो मेरे को फिर दुआ देना कि हाँ मैंने आपको ये करवाया हुआ था।
ठीक है, यहाँ पर अगर हम डॉक्ट्रिन्स ऑफ JAINISM की बात करें, ये मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि ये बुद्धिज्म से पुराना है और JAINISM के हिसाब से ये माना जाता है कि जो पूरा टाइम है वो साइकिल्स के हिसाब से चलता है। एक पहले हाफ साइकिल बुरा आएगा, फिर हाफ साइकिल अच्छा आएगा। Each half cycle of time and there are 24 तीर्थंकरास की इस हाफ साइकिल के अंदर 24 तीर्थंकर आएँगे और इस हाफ साइकिल के अंदर भी 24 तीर्थंकर आएँगे। आपको ये कुछ भी रटना नहीं है, सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए आपको बता रहा हूँ। So Jaina conception of time is based upon endless sequence of progressive, मतलब कि प्रोग्रेसिव जो जीरो से ऊपर है, प्रोग्रेसिव टाइम पीरियड जो कि है उत्सर्पिनीज, एंड रिग्रेसिव हाफ साइकिल जो कि है अवसर्पिनीज। तो ये जो शब्द है उत्सर्पिनी एंड अवसर्पिनी, ये आपको पक्का से ध्यान रखने हैं कि ये किससे रिलेटेड है, JAINISM से रिलेटेड है। और अच्छे हाफ टाइम साइकिल को कहा जाता है हमारे पास उत्सर्पिनीज, एंड बुरे टाइम साइकिल को कहा जाता है अवसर्पिनीज। These vast times are further divided into 6 कला या स्टेजेस, ये आपको ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है। इस पूरे पेज में से उत्सर्पिनीज एंड अवसर्पिनीज आपको ध्यान में रखना है। तो उसके बाद व्यूज ऑन गॉड, इसको आप ध्यान से समझना, ये काफी इंपॉर्टेंट है। काफी बच्चे कंफ्यूज होते हैं क्योंकि हर एक जगह अलग-अलग कंसेप्ट लिखा गया है। अब सबसे पहले अगर हम भगवान की बात करें तो भगवान को किस तरह से हम जानते हैं कि भगवान, अगर हम लेट मैन टर्म की बात करें तो भगवान एक ऐसी चीज है जिसने पूरी दुनिया को बनाया है। सो ये जो पूरी दुनिया है उसकी जो क्रिएशन का जो प्रूफ है या फिर जो दारोमदार है वो भगवान के ऊपर है। ये हमारे गॉड का जो लेमैन टर्म का नॉलेज होती है या फिर समझ, समझ है। अब JAINISM के हिसाब से क्या है कि ये जो पूरी दुनिया चल रही है, ये जो पूरी दुनिया बनी है, इसको किसी भगवान ने नहीं बनाया, ये खुद से ही चल रही है by the cause and effect motion. तो सबसे पहले ये समझ लेना कि भगवान ने दुनिया को नहीं बनाया। इसी वजह से वो कहते हैं कि अगर भगवान का होना जरूरी नहीं है दुनिया की एग्जिस्टेंस के लिए। उसके अलावा वो मानते हैं कि कोई भी जो इंसान है वो भगवान बन सकता है जब उसके पास जितने भी उसके सेंसेस हैं, जो भी उसकी बुराइयाँ हैं, जो भी उसका कर्मा है, अगर वो उसको जीत ले, उसके ऊपर जो सारे सेंसेस के ऊपर विजय पा ले, तो हर एक इंसान भगवान बन सकता है। So although they believe in God but they do, they do not believe in the existence of God responsible for creating the world. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। अगर आप हर एक जगह के ऊपर पढ़ेंगे, वेरियस वहाँ पर लिखा गया है, क्योंकि हर एक जगह के ऊपर एक एक लाइन उठा के वहाँ पर दे दी गई है। कुछ जगह आपको मिलेगा that they do not believe in God, they do not believe in the existence of God. कई जगह के ऊपर मिलेगा they believe in God but they do not believe that God created this world. यहाँ पर मैं आपको इन डिटेल हर एक चीज समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि वो भगवान में मानते हैं but they believe that they place God below Jina. अब जिन्ना कौन है? उनके जो 24 गुरु हैं, 24 तीर्थंकर हैं, गॉड की जो प्लेसमेंट है वो जिन्ना के नीचे की गई है। इस कंसेप्ट को ध्यान रखना। और उसी के साथ साथ गॉड इज नॉट possible या फिर not responsible for the creation of this world. So JAINISM did not believe in God's existence necessary for earth's creation. According to him, the universe is a product of the natural phenomena of cause and effect. बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, कल को अगर इस फिलोसफी में से क्वेश्चन आया तो आपका गलत हो सकता है, मोस्ट प्रोबेबली ज्यादातर बच्चे गलत करके आएँगे, पर आपको गलत नहीं करना। On the other hand side अगर हम कंपेयर करें JAINISM को बुद्धिज्म के साथ तो आप देखेंगे कि बुद्धिज्म कहता है कोई भी ऐसा कंसेप्ट जो है जैसे कि आफ्टर लाइफ, सोल या फिर भगवान की बात करें तो बुद्धा जी इन सारे कंसेप्ट्स के ऊपर हमेशा चुप रहे। उन्होंने हमेशा कहा कि इन मुद्दों के अलावा बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं कि जिनके ऊपर अगर हम ध्यान देंगे तो हमारा जीवन बेहतर हो सकता है। ऐसे मुद्दों के ऊपर ध्यान देने से हमारा जीवन बेहतर नहीं होगा, बल्कि हम और उलझते जाएँगे। तो हमेशा ये चीज ध्यान में रखना that there are stark differences upon कि how Buddhism and JAINISM sees the concept of God, soul and afterlife and karma. Karma की अगर हम बात करते हैं तो कर्म दोनों के हिसाब से ही वो मानते थे कर्मों में, और जिस तरह से आप कर्म करेंगे तो उसी हिसाब से आपका जो, अ, प्राप्ति है, जो आपका मोक्ष है वो होगा। तो कर्म के अंदर दोनों मानते थे, ये एक चीज आपको ध्यान में रखनी है। So views on karma and soul. JAINISM believed in karma, अभी बता के आए हूं, और यही मानते थे जिस हिसाब से आपके कर्म होंगे उसी हिसाब से आपकी जो सोल है वो निकलेगी, उसका आफ्टर लाइफ होगा, रीबर्थ होगा वगैरह वगैरह। So they said that the body dies but the soul does not. One will be punished or rewarded as per one's karma. और इसी वजह से वो मानते थे आफ्टर लाइफ के अंदर। ऑल्दो अगर हम बुद्धिज्म की बात करें तो वो कर्मा के अंदर मानते थे पर आफ्टर लाइफ में नहीं मानते थे। ये जो कुछ बुनियादी चीजें हैं, बुनियादी चेंजेस हैं, वो आपको ध्यान में रखने हैं। उसके अलावा views on varna and caste system. Buddhism caste system को डिनाउंस करता है, वर्ना को डिनाउंस करता है, पर यहाँ पर JAINISM की बात करें तो ऑल्दो उन्होंने इक्वालिटी के ऊपर स्ट्रेस किया, पर उन्होंने जो वर्ना सिस्टम है उसको डिनाउंस नहीं किया। ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, आपको पक्का से रटना है कि उन्होंने इक्वालिटी को स्ट्रेस करते हुए वर्ना सिस्टम को भी अपहोल्ड किया, उसको डिनाउंस नहीं किया। So stressed upon equality but did not reject the caste system unlike Buddhism, but he also said that man may be good or bad as per his actions and not birth. तो ये हमारे परव्यू से बाहर है। आपको ये सारे जो, अ, JAINISM के रिलेटेड इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स है, views on God, karma, soul, varna and caste system, ये सारे आपको ध्यान में रखने हैं। उसके अलावा इंपॉर्टेंट कुछ डॉक्ट्रिन्स के अंदर बात करें तो फर्स्ट तीर्थंकरा का जो सिंबल है वो है बुल। सबसे पहले हमारे पास है ऋषभ देवा, फिर ट्वेंटी थर्ड है हमारे पास पार्श्वनाथ जी जिनका सिंबल है स्नेक, एंड लास्ट में हमारे पास है लॉर्ड महावीरा जिनका सिंबल है लायन। ये सिर्फ तीन सिंबल ध्यान में रख लेना, चौबीस के चौबीस आपको ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है। ये भी हो सकता था कि कल को क्लेम करने के लिए अगर कल को कोई बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन आ जाए मैं चौबीस के चौबीस लिख दूं, पर खुद से सोचिए कि चौबीस आप नहीं ध्यान रख पाएँगे। तो टीचर का काम यही होता है कि आपको ये बताना कि ये करना है, ये छोड़ना है, ये बेस्ट चीजें हैं जो आप कर सकते हो क्योंकि सारे सब्जेक्ट्स कवर करने हैं।
बहुत बार मैं यूट्यूब के ऊपर देखता हूँ या फिर बहुत बार जब नोट्स देखता हूँ वो इस तरह से होता है कि आपको हर एक चीज़ देने की कोशिश की जाती है ताकि कल को वो क्लेम कर सकें कि हमारे नोट्स में से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आ गए। तो देखो, टीचर का एक धर्म होता है कि वो अपने बच्चों के बेटरमेंट के लिए काम करे, ना कि अपनी बड़ाई करने के लिए या अपने आप को बहुत फेमस करने के लिए। जब तक उसके बच्चों को फ़ायदा नहीं होगा तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो उसी वजह से कह रहा हूँ कि इस लेक्चर के अगर आप ऊपर रिलाई करेंगे तो आप बिल्कुल भी पछताएंगे नहीं और आप पक्का मेरे पे भरोसा कर सकते हैं कि इन्हीं में से क्वेश्चन आएगा। <clears throat> सो, यहाँ पर हम कंसेप्ट्स की बात करते हैं। Now there are some important concept in JAINISM जिनके हिसाब से उन्होंने अपनी फिलॉसफी को डिफाइन किया है। ये जो सारे कंसेप्ट्स हैं ये आपको दिए जा सकते हैं कि अगर हम अनेकवादा की बात करें, शायदवादा की बात करें, न्यायवादा की बात करें, ये किस धर्म से रिलेटेड है। आपको पेपर के अंदर सिर्फ इतना ही आएगा, इससे ज़्यादा डिटेल में नहीं आएगा, तो आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना। पर फिर भी मैं आपको एक बार के लिए एक्सप्लेन कर देता हूं कि इनका मतलब क्या है ताकि आपको थोड़ा बहुत याद रह जाए। सबसे पहले अनेकवादा, तो वो कहते हैं कि एक ही चीज को लेके बहुत सारे व्यूज हो सकते हैं और हर एक बंदे का जो अपना सच है वो सही भी हो सकता है, क्योंकि हर एक बंदे का अपना एक्सपीरियंस है, उसकी अपनी रियलिटी है। अब JAINISM के अंदर एक कंसेप्ट आता है, वो ये है कि दुनिया में कोई भी चीज़ कभी भी सेम नहीं रहती, विद द टाइम वो कॉन्स्टेंटली चेंज होती रहती है। मान लीजिए आज मेरे पास कोई इमोशन आया, आज मैं खुशी हूँ या दुख हूँ, उससे हिसाब से मेरी पर्सनैलिटी में रिफ्लेक्शन आएगा। विद द टाइम वो मेरी पर्सनैलिटी का पार्ट बन जाएगा और मेरी पर्सनैलिटी में बहुत ही मिनिस्कुल लेवल पर ही चाहे पर वो मेरी पर्सनैलिटी को चेंज करेगा। जैसे कि मान लो आज मैं यहाँ पर लेक्चर दे रहा हूँ, अगर ये लेक्चर अच्छा जाएगा या फिर मैं अपना काम अच्छे से कर पाऊंगा तो मेरी पर्सनैलिटी के अंदर हौसला आएगा कि मैंने अपना काम अच्छे से किया। ऑल्दो चाहे वो अभी रिफ्लेक्ट नहीं होगा, पर विद द टाइम अगर मैं ऐसे ही काम करते जाऊंगा तो विद द टाइम बच्चों का जो प्यार मिलेगा उसके थ्रू फिर मेरी पर्सनैलिटी शेप होगी। तो ये कंसेप्ट जो कुछ है JAINISM के अंदर बहुत डिटेल में समझाए गए हैं, एक से दो बार इनके ऊपर क्वेश्चन भी पूछा गया है, पर क्योंकि बहुत सारे ऐसे कंसेप्ट्स हैं तो जो अभी मैं आपको समझा रहा हूँ बस उसको अगर ध्यान में रख लोगे तो वहां पर पेपर में क्वेश्चन पक्का सही हो जाएगा। तो सबसे पहले अनेकवादा कि हर एक चीज के बहुत सारे पहलू हैं। जैसे बहुत फेमस एग्जांपल होता है कि यहाँ पर अगर 69 लिखा हुआ है तो यहाँ से अगर कोई देखेगा तो उसको भी वही दिख रहा है, यहाँ से कोई देखेगा तो उसको भी वही दिखेगा। तो अनेकवादा है कि वेरियस व्यू पॉइंट्स हैं, किसी के सेम हो सकते हैं, किसी के अलग-अलग हो सकते हैं, पर कोई भी ऐसा नहीं है कि कोई कहे कि मेरा ही सही है तो वो ठीक है, अगर कोई कहे तेरा गलत है तो वो भी गलत है। हर एक का अपना व्यू पॉइंट है तो वो हर एक चीज सही है। तो अनेकवादा। फिर है शायदवादा। अब क्योंकि अनेकवादा से ही शायदवादा निकलेगा, मतलब कि बहुत सारे व्यू पॉइंट्स हैं तो हम ये कह सकते हैं शायद उसकी बात भी सही है, शायद इसकी बात भी सही है, तो हम कभी भी एब्सोल्यूट ट्रूथ के ऊपर नहीं पहुँच सकते। और कौन पहुंचेगा एब्सोल्यूट ट्रूथ के ऊपर? जो हमारे तीर्थंकर हैं, जो हमारे जिना है, या फिर जिनको गंधारा जिनकी हमने बात की थी, जिनको केवल ज्ञान मिल जाएगा। और ये सारे प्रोसेस से निकलते हुए फिर आप भगवान की उपाधि को प्राप्त करेंगे। ये सारे वादा से निकलते हुए फिर हमारे पास न्यायवादा, theory of partial stand points, कि विद द टाइम आपने देखा होगा, अगर आ, आज आप अपने जीवन को पीछे मुड़ के देखें तो आप देखेंगे कि उस टाइम के ऊपर जो आप सोचा करते थे आपको लगेगा कि वो मैं गलत सोच रहा था, पर उस टाइम पे आपको लगता होगा कि मैं तो अपने जीवन के लिए सही सोच रहा हूँ, क्योंकि हर एक इंसान अपने लिए तो बेस्ट डिसीजन लेता है। पर विद द टाइम जैसे जैसे हमारी सोच डेवलप होती जाती है, हमारी जो नॉलेज है वो बढ़ती जाती है, तो हमारे को लगता है कि कुछ पुराने डिसीजंस है वो गलत हो गए। यही है theory of partial stand points कि आज जो हमारा स्टैंड है वो कल को पार्शियल स्टैंड पॉइंट में बदल जाएगा, क्योंकि विद द टाइम नॉलेज और जो हमारी पर्सनैलिटी है वो इवॉल्व होती रहेगी। तो ये तीन इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हैं, अनेकवादा, शायदवादा, न्यायवादा। अब ये मैंने आपको बहुत ही लेमैन टर्म्स की तरह समझाए हैं। JAINISM के अंदर इनके ऊपर बहुत ज़्यादा डिटेल में डिस्कशंस हैं। कल को प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मेरे को गालियाँ मत निकालना कि JAINISM के हिसाब से ये है। पहली डिस्क्लेमर दे रहा हूँ कि आपको समझाने के लिए ये सारा मैंने उस तरह से बताया है। तो ये तीन हमेशा ध्यान में रखना। उसके अलावा जो एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट समझाया कि दुनिया में कोई भी चीज़ हमेशा के लिए नहीं रहती, सॉरी, कोई भी चीज़ हमेशा के लिए नॉन एग्जिस्टेंट नहीं होगी। कि मान लो कोई भी एट प्रेजेंट मेरे पास इमोशन आया तो वो मेरे साथ हमेशा रहेगा, मेरी पर्सनैलिटी का बात पार्ट बन के, मेरे इमोशंस का पार्ट बन के, तो इस हिसाब से सिर्फ ध्यान में रखना। फिर है हमारे पास त्रिरत्ना, द थ्री जेम्स। यहाँ पर है हमारे पास right knowledge, right faith and right conduct, जो कि है त्रिरत्नास JAINISM के हिसाब से कि हमारी नॉलेज सही होने चाहिए। अगर हमारी नॉलेज सही होगी तभी हम सही सोच रख पाएँगे, हमारी जो श्रद्धा है तभी सही होगी अगर हमारी जो नॉलेज है कि हमारे पास इंफॉर्मेशन क्या है जिसके हिसाब से हम सोच रहे हैं, सो राइट फेथ, एंड फिर उस फेथ के हिसाब से किस चीज में हम मानते हैं फिर हम सही कंडक्ट कर पाएँगे, सही काम कर पाएँगे। सो के एफ सी के हिसाब से आप इसको ध्यान रख सकते हैं, एक सही आसान तरीका है। देन वी हैव पंच महाव्रता की पांच जो इंपॉर्टेंट वोज हैं जो कि हर एक जैना मॉन्क को लेने पड़ते हैं, तो वो पांच महाव्रता से इसको डिटेल में डिस्कस भी करेंगे। पर एक जो चीज आपको ध्यान में रखनी है कि जो पांचवा वाव है वो लॉर्ड महावीरा जो कि 24वें तीर्थंकर थे उनके द्वारा ऐड ऑन किया गया था, जो कि है ब्रह्मचर्य। एंड देन वी हैव अहिंसा, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, डॉक्ट्रिन ऑफ नॉन वायलेंस। तो उसके बाद हम बात करें three jewels, right faith, right knowledge and right conduct. <coughs> Sorry, ये मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं, ये बहुत ईजी है। इसके अलावा जो आगे इनके शब्द दिए गए हैं लोकल लैंग्वेज के, वो आपको याद रखने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है।
तो यहाँ पर हम बात करें नॉन वायलेंस, सबसे पहले अहिंसा परमो धर्म की, कोई भी अगर हम JAINISM की बात करें तो उनके हिसाब से जो पहला किसी भी मॉन्क का धर्म है वो है अहिंसा परमो धर्म। सो इसी वजह से आपको एक चीज ध्यान में रखनी है, क्योंकि अहिंसा किसी भी चीज के प्रति अहिंसा, कोई जीव जंतु है तो उसके प्रति भी अहिंसा नहीं करनी। तो उसी के चलते आप देखोगे कि जब हम एग्रीकल्चर करते हैं तो वहां पर पेस्टिसाइड फर्टिलाइजर डालने पड़ते हैं, या फिर पुराने टाइम्स की भी बात करें जब हम हल को जोतते हैं तो बहुत सारे जीव जंतु मर जाएंगे। इसी वजह से एग्रीकल्चरिस्ट को इस धर्म के अंदर जो आज़ादी है या फिर जो आने का जो आगमन है वो नहीं दिया गया। और उसके अलावा अगर हम पुराने टाइम्स की बात करें तो वहां पर जो क्षत्रिय हुआ करते थे, जो जंगों में जाके लड़ा करते थे, तो ये जो दो इंपॉर्टेंट सेक्ट्स हैं पूरी सोसाइटी के, उनको JAINISM से बाहर रखा गया। और JAINISM के अंदर ज्यादातर कौन लोग आएंगे, जो है मर्केंटाइल क्लास के, जो कि ट्रेडिंग किया करेंगे, जो कि, अ, एक तरह से बिजनेस किया करते हैं। आज भी अगर आप देखेंगे तो जो बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं वो ज्यादातर जैनीज हैं, क्योंकि पुराने टाइम से जो प्रथा है वो चलती आ रही है। तो कल को अगर आ जाए कि JAINISM prohibited the practice of war and even agriculture for its followers, और इसी वजह से they confined themselves to the trade and mercantile activities. तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है जो कि आप ध्यान में रखेंगे। देन वी हैव ट्रुथ या फिर सत्य, बेसिक नॉन स्टीलिंग जिसको कहा जाता है अस्तेय, to take more than one needs, कि अगर आप आपने अपनी जरूरत से ज्यादा भी खाना खा लिया तो वो भी चोरी कहलाई जाएगी। ये भी आपको एक चीज ध्यान में रखनी है। आप जब हम JAINISM को पढ़ते हैं तो वो एक्सट्रीम एंड्स के ऊपर काम करता है। ये आपने पढ़ा होगा कि JAINISM के बुद्धिज्म के बीच में क्या बेसिक डिफरेंस है, कि बुद्धिज्म जो है वो मिडल पाथ के बारे में बात करेगा कि हमारे को हमेशा मिड में रहना है, ना किसी भी एक्सट्रीम के एंड के ऊपर नहीं जाना। पर on the other end side अगर हम JAINISM की बात करें तो वहां पर इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि अगर आपने अपनी जरूरत से ज्यादा खाना भी खा लिया तो भी वो चोरी में गिना जाएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो कि है नॉन स्टीलिंग अस्तेय। Then we have celibacy chastity जो कि ब्रह्मचर्य which was added by Mahavira, ये आपको चीज ध्यान में रखनी है। एंड लास्ट में हमारे पास है नॉन अटैचमेंट या फिर नॉन पोजेशन। सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि स्क्रिप्चर्स को भी नॉन, अ, अ, पोजेशन की तरह देखा जाता है, और क्योंकि यहाँ पर JAINISM के अंदर नॉन पोजेशन रखना है तो ये इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है JAINISM के फाइव वोज, और इसको कहा जाता है अपरिग्रह। तो ये सारे आपको ध्यान में रखने हैं, जो इसके साथ में जो इंपॉर्टेंट नाम दिए गए हैं वो भी आप साथ में ध्यान में रखेंगे, जैसे ट्रुथ, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य एंड अपरिग्रह, ये भी आप ध्यान में रखेंगे। These are very important. उसके बाद ये जो पांच महाव्रत हैं ये हैं उन जैन मंक्स के लिए जो पूरी तरह से JAINISM को, अ, पूरे डिवोटेड हैं। On the other hand side जो आम ले फॉलोअर्स हैं उनके लिए है अनुव्रता, दैट इज स्मॉल और पार्शियल वॉज। तो इसको ध्यान में रखना अगर कल को आ जाए कि महाव्रतास एंड अनुव्रतास के अंदर क्या डिफरेंस है। तो बेसिक यही है, महाव्रतास है कि वो पाँच व्रत, वो पाँच वो जो कि हर एक जैना मॉन्क को पक्का से मानने हैं, तो वो है महाव्रत। एंड अनुव्रता की बात करते हैं कि जो बेसिक घरों में रहने वाले लोग जो JAINISM को मानते हैं वो तो इस इतने एक्सट्रीम में जाके इस सबको नहीं मान सकते, तो उनके लिए है पार्शियल वॉज या फिर अनुव्रता बहुत इंपॉर्टेंट है। अकॉर्डिंग टू जैना डॉक्ट्रिन ये मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ, karma is the bane of the soul and must be ended. And ये किस तरह से हमारा जो कर्मा है वो खत्म होगा कि जब हम पेनेंस को, एक्सट्रीम चीजों को प्रैक्टिस करेंगे, जैसे कि किसी भी जीव जंतु को दोष नहीं देंगे, जरूरत से खाना नहीं खाएं, ज्यादा खाना नहीं खाएँगे। So the surest way of annihilating karma is to practice penance. इस पूरे पेज को आपको ध्यान में रखना है। आपने देखा होगा जब हम फिलोसफी की बात करें, इसमें ज़्यादातर चीज़ें समझने वाली हैं, रटने वाली चीज़ें कम हैं, तो अगर आपने लेक्चर को अच्छे से देखा है तो अभी तक तो आपको चीज़ रट गई होगी। सो, यहाँ पर बेसिक लैंग्वेज की बात करें वो मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ, प्राकृत लैंग्वेज है। पैटर्नाइजेशन की बात करें तो बहुत सारे किंग्स ने किया, जैसे कि खारवेला के किंग ने जो उड़ीसा साइड के ऊपर है, चंद्रगुप्त मौर्य ने किया। चंद्रगुप्त मौर्य जब कर्नाटका साइड के ऊपर जाएँगे, श्रवण बेलागोला की साइड के ऊपर, तो वहाँ पर दिगंबर्स और श्वेतांबर्स के बीच में डिवीजन होगा, उसको हम आगे चल के कवर भी करेंगे। So during the last years of his life he went with Bhadrabahu, जो कि दिगंबर्स के आगे गुरु बनेंगे, to Shravan Belagola Karnataka and dies there while fasting, a process known as Sallekhana. अब इस प्रोसेस को आपको ध्यान में रखना है कि सालेखाना क्या है। जो लॉर्ड महावीरा है वो भी माने जाते हैं कि उन्होंने सालेखाना के द्वारा अपने जो लास्ट स्टेज को अचीव किया था। अब JAINISM के अंदर एक कंसेप्ट है कि जब आप बुढ़ापे में चले जाएँगे, जब आप लास्ट स्टेज के ऊपर जाएँगे, तो आपकी जब मृत्यु होने वाली है तो आप अपने साथ के लोगों के ऊपर बोझ नहीं बनेंगे, बल्कि क्या करेंगे, <coughs> सॉरी, कि किसी जंगल में चले जाएँगे और वहाँ पर फिर क्योंकि आपके पास खाने के लिए कोई साधन नहीं होंगे तो वहाँ पर फिर आप फास्टिंग करते हुए अपने प्राण को त्याग देंगे ताकि आप अपनी कम्युनिटी के ऊपर कोई भी बोझ ना बने। इसको कहा जाता है सलेखाना। ये जो प्रैक्टिस है वे ये जापान के अंदर भी जो अडॉप्ट की जाती है, पर विद द टाइम आप देखेंगे कि हाई कोर्ट के द्वारा इसके ऊपर बैन लगा दिया गया था। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि आज के टाइम में सालेखाना के द्वारा के ऊपर हाई कोर्ट के द्वारा बैन लगाया गया था। आप नेट के ऊपर जाके इसके ऊपर ज्यादा डिटेल में पढ़ भी सकते हैं। बेसिक सालेखाना का कंसेप्ट यही है, जिससे कल को अगर क्वेश्चन आया तो पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले हम बात करें कि काउंसिल्स कि दो हमारे पास टोटल काउंसिल्स हुई हैं। सबसे पहली काउंसिल है 310 बीसी में, प्लेस कौन सी है, Pataliputra, and this will lead to division in JAINISM between Digambars and Shvetambars, और इसका प्रेसिडेंट कौन है, स्थूलभद्रा। अब ये जो टाइम पीरियड है वो है चंद्रगुप्त मौर्य का टाइम पीरियड। अब इसकी कहानी सुन लीजिए। अब ये जो पूरा टाइम पीरियड है, जब चंद्रगुप्त मौर्य गद्दी के ऊपर बैठा है तो मगध के अंदर पाटलिपुत्र की साइड के अंदर आ जाएगा फेमीन।
अब फेमीन की वजह से राजा के साथ कुछ ग्रुप ऑफ जैन मंक्स कहेंगे कि हम चलते हैं कर्नाटका की साइड के अंदर, जब तक फेमीन खत्म नहीं होगा हम वहां पर जाके रहते हैं ताकि एटलीस्ट कुछ लोग तो सरवाइव करें अगर फेमीन बहुत लंबा हो गया। तो इस मगध से उठ के कर्नाटका की साइड कौन जाएगा? चंद्रगुप्त मौर्य और उसके साथ जैन मंक्स। अगर आपको पता हो कि चंद्रगुप्त मौर्य भी JAINISM के अंदर ही उसका उपासक था। अब लगभग 7 से 14 साल के लिए कर्नाटका की साइड के ऊपर रहेंगे और फिर वो 14 साल के बाद आएंगे वापस मगध के साइड के अंदर। और जब वो वापस आएंगे तो यहाँ पर आके वो देखेंगे कि यहाँ के जो जैन मंक्स हैं उन्होंने जो अपने रीति रिवाज हैं, जो JAINISM के अंदर बेसिक डॉक्ट्रिन्स हैं, उनको काफी हद तक बदल लिया है। पर यहाँ पर जो लोग कर्नाटका की साइड के ऊपर गए थे वो सेम तरह से ही JAINISM को प्रीच कर रहे हैं। अब बेसिक डिफरेंस क्या था? ये जो लोग हैं उसी तरह से जो बेसिक ऑर्थोडॉक्स फिलोसफीज थी JAINISM की, कि सफेद कपड़ा नहीं पहन सकते, जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे कि ये जो श्वेतांबर्स लोग हैं इनको विद द टाइम जाना जाएगा श्वेतांबर्स के नाम से, जिन्होंने अपने आप को मॉडर्न कर लिया, और इनको जाना जाएगा दिगंबर्स के नाम से, जिन्होंने ऑर्थोडॉक्स सेक्शन के साथ ही रहना चाहा और जो ओरिजिनल टीचिंग्स थी JAINISM की उसके साथ ही रहना चाहा। जैसे कि ये अभी भी नेकेड ही थे पर इन्होंने सफेद कपड़ा पहनना शुरू कर दिया था। इनके हिसाब से क्या था कि वुमेन भी जो एनलाइटनमेंट की स्टेज है उसको अचीव कर सकते हैं, पर इनके हिसाब से था कि वो नहीं कर सकती। ऐसी जो बेसिक डिफरेंसेस हैं उसको हम आगे चल के डिस्कस करेंगे, पर अभी के लिए आपको सिर्फ इतना समझना है कि जब वो वापस जाएंगे तो विद द टाइम वहां पर एक काउंसिल होगा जो कि है फर्स्ट काउंसिल पाटलिपुत्र के अंदर, वही मगध का टाइम पीरियड है 310 BC। This will lead to division in JAINISM between Digambars and Shwetambars. इसी वजह से मैंने पूरी कहानी सुनाई। एंड लास्ट में हमारे पास जो, जो प्रेसिडेंट है वो कौन है? स्थूलभद्रा, ये है श्वेतांबर्स का हेड, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। और यहां पर जो जैन मंक्स का हेड बन के गया था चंद्रगुप्त मौर्य के साथ, उनका नाम है भद्रबाहु, ये नाम भी साथ में लिख लीजिए, भद्रबाहु। और जो सेकंड हमारे पास काउंसिल होगी वो है 453 से लेके या फिर 466 सी, हर एक जो अलग-अलग एरियाज के अंदर अलग-अलग नाम दिया गया है। वल्लभी गुजरात के अंदर होगी। मैंने आपको बताया था कि इसके अंदर 12 अंगास 12 उपअंगास का को लिखा जाएगा और जो प्रिजाइडिंग प्रेसिडेंट है वो हमारे पास है धीरी दिगंज। इस नाम को आपको ध्यान में रखना है। दो हमारे पास प्रेसिडेंट हो गए, स्थूलभद्र एंड धीरी दिगंज, सिर्फ इतना दो चीज ध्यान में रखना। तो आइए अब अब बात करते हैं डिवीजन बिटवीन JAINISM। अब हमारे पास दो सेक्ट बन गए, दिगंबर्स एंड श्वेतांबर्स। दिगंबर्स जिससे निकले थे, जो ओरिजिनल नाम था दिगंबर्स का, उसको कहा जाता है मूल संघ। प्लीज इसको रट लेना, अगर कल को क्वेश्चन आया तो ज्यादातर बच्चे सिर्फ और सिर्फ दिगंबर्स को जानते हैं, बहुत कम बच्चे ये जानते हैं कि उसका जो ओरिजिनल नाम है वो है मूल संघ, original community. And with the time जो इसमें से, इस दिगंबर्स में से मॉडर्न कम्युनिटीज, मॉडर्न सबसेक्ट निकलते जाएंगे। सिर्फ तीन नाम आपको ध्यान में रखने हैं, तेरापंथी, तरानापंथी, बिसपंथी।
इसमें गुमानापंथी वगैरह भी है, पर वो आपको ध्यान में नहीं रखने, सिर्फ तीन नाम ध्यान रखने, सिर्फ इतना कह रहा हूं, वो आपसे एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि उतना ध्यान में रख लेना। तेरापंथी, तरानापंथी, बिसपंथी, इनमें आगे क्या वेरिएंस है, क्या डिफरेंसेस है, वो भी मैं आपको समझाऊंगा, वो भी नोट्स में सारा कुछ है, पर वो आपको याद नहीं करना क्योंकि फिर आउट ऑफ स्कोप बात हो जाएगी। मैं नहीं चाहता कि हर एक चीज करवा के कल को मैं उसको फिर क्लेम कर लूं। श्वेतांबर्स के अंदर बहुत साल पहले क्वेश्चन पूछा गया था कि स्थानकावासी की अगर हम बात करें वो किस धर्म से बिलोंग करते हैं, तो उसका आंसर अब बेसिकली JAINISM है, और मूर्ति पूजकास भी उसका आंसर JAINISM है। तो ये जो दोनों सेक्ट है, स्थानकावासी एंड मूर्ति पूजकास, ये श्वेतांबर्स के अंदर सब सेक्ट है, और तेरापंथी, तरानापंथी, बिसपंथी ये किसके अंदर है, दिगंबर्स के अंदर। यहां पर आप देखोगे कि इस नाम से मिलता जुलता दिगा श्वेतांबर्स के अंदर भी एक सब सेक्ट है, वो अभी हम आगे चल के कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करें कि ये अगर हम श्वेतांबर्स और दिगंबर्स की बात करते हैं तो उसमें बेसिक डिफरेंस क्या है। सबसे पहले क्लोथिंग के बारे में ये मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं कि वो जो लोग कर्नाटका साइड के ऊपर गए थे वो with the time orthodox rules के साथ ही जुड़े रहे, तो उनका मानना था कि कपड़े पहनने नहीं है क्योंकि वो पोजेशन का पार्ट बन जाएंगे और पोजेशन JAINISM के अंदर अलाउड नहीं है। इसी वजह से दिगंबर्स आर स्काई क्लैड, वो कपड़े नहीं मानते। पर यहाँ पर जो फीमेल फॉलोअर्स हैं वो कपड़े पहन सकती है, unstitched white cloth. Female monks wear unstitched plain white cloth and they are called as, इस व्हाइट क्लोथ को कहा जाता है आर्यकास। इस शब्द को ध्यान में रखना। वहां पर on the other hand side Shwetambars की बात करें, दे मीन व्हाइट क्लैड, वहां पर वो व्हाइट कपड़े पहन सकते हैं, मेल मंक्स भी पहन सकते हैं, कोई ज्यादा जरूरी नहीं है। So complete nudity is not essential. दूसरा हमारा इंपॉर्टेंट है स्टार्टिंग ऑफ डिफरेंस, तो ये मैं आपको सारा पहले एक्सप्लेन कर चुका हूं, तो ये बेसिक है, एक्सप्लेन्ड है। व्यूज ऑन वुमेन, तो यहां पर आप देखोगे कि दिगंबर्स के हिसाब से क्या है कि अगर किसी वुमेन को तीर्थंकर बनना है तो ये पॉसिबल नहीं है, उसको दोबारा से जन्म लेते हुए मेल मंक का रूप लेना पड़ेगा, फिर केवल ज्ञान को हासिल करना पड़ेगा, तभी वो तीर्थंकर बन सकती है। So a female monk can not become a Tirthankara according to Digambars. But on the other hand side अगर हम श्वेतांबर्स की बात करें तो वो मानते हैं कि अगर वुमेन में उतनी कैपेबिलिटी है भगवान को, सॉरी भगवान का कंसेप्ट नहीं है, केवल ज्ञान को पाने की, तो वो फिर वुमेन भी तीर्थंकर बन सकती है। So they acknowledge the possibility of women attaining jinahood and maintaining maintain that women are capable in the present lifetime of same spiritual accomplishment as of men. तो ये बेसिक तीनों मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए, आपको बाद में रटने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर उसके बाद बात करें आफ्टर एनलाइटमेंट कि जब उनको एनलाइटनमेंट मिल जाएगी तो उसके बाद क्या प्रोसेस रहेगा। दिगंबर्स के हिसाब से So on attaining enlightenment an omniscient is free from the needs of the ordinary existence. अब आम इंसान की क्या एग्जिस्टेंस की नीड होती है? जैसे मैं अपनी बात करूँ तो मेरी ज़रूरत है खाने खाने की, सोने की, पानी पीने की, बेसिक ये ज़रूरत है, रोटी कपड़ा मकान वगैरह। तो दिगंबर्स मानते हैं कि जब कोई व्यक्ति अपने केवल ज्ञान को प्राप्त कर लेता है, तीर्थंकर बन जाता है, तो उसके बाद उसकी जो ऑर्डिनरी नीड्स है किसी भी इंसान की, वो उसको ज़रूरत नहीं है। जैसे कि उसको ना ही भूख लगेगी, ना ही प्यास लगेगी, ना ही नींद आएगी वगैरह वगैरह वगैरह, such as hunger, thirst, sleep, disease etcetera. But on the other hand side Shvetambars मानते हैं कि जो व्यक्ति केवल ज्ञान को प्राप्त कर भी लेगा, ऑमनिसेंट बन भी जाएगा, they will also require food and other requirements of ordinary existence. ये आप ध्यान में रखोगे। Then views on marriage of Mahavira. अब मैंने आपको बताया था कि जब हमने महावीरा जी के बारे में पढ़ा था कि वो बत्तीस साल की उम्र में अपने घर बार, अपनी पत्नी वगैरह को छोड़ के एनलाइटनमेंट की स्टेज के ऊपर चले जाएँगे, पर यहाँ पर भी एक डिवीजन है कि दिगंबर्स मानते हैं कि उनकी जो शादी है वो हुई कभी ही नहीं थी, अपनी शादी से पहले ही वो घर छोड़ के चले गए थे। This tradition holds that Mahavira never married and renounce the world while his parents were alive. But on the other hand side उनका मानना था that they believed that the Mahavira married Prince Yashoda and at a fairly young age had a daughter, and this was only after his parents that that he became an ascetic, कि वो अपने घर बार को छोड़ के चले गए थे। ये जो पॉइंट है उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इसको छोड़ के जा सकते हैं, बाकी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। फिर हम बात करें वर्शिप ऑफ आइडल्स। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो कि आपको ध्यान में रखना है कि दोनों ही सेक्ट्स के अंदर, दिगंबर्स के अंदर भी और श्वेतांबर्स के अंदर भी आइडल्स को पूजा जाता है, दोनों ही पूजेंगे, पर मूर्ति पूजने में भी थोड़ी बहुत डिफरेंस है। अगर आप दिगंबर्स की मूर्तियों को देखेंगे तो वो बहुत ही बेसिक है, सिंपल है, पोजेशन से युक्त है कि बहुत ज्यादा उसमें पोजेशंस नहीं लगाए गए। अगर आंखों की बात करें तो वो बहुत ही कंटेम्पलेटिव मोड में है, आंखें झुकी हुई हैं तो इस तरह से है। But on the other hand side अगर हम श्वेतांबर्स की बात करते हैं तो इनकी जो मूर्तियां हैं वो काफी ज्यादा इलेबोरेटिव हैं, वहां पर अ, हीरे लगे हुए हैं, नग जवाहरात लगे होंगे। तो ये बेसिक चीजें हैं जो कि आपको मूर्तियों के बारे में ध्यान में रखनी है। So regarding idol of Tirthankars, Digambar tradition represent the idol of Tirthankars as nude, वही बेसिक क्योंकि वो खुद न्यूड है, अनएडॉन्ड की कुछ भी पहना नहीं हुआ, and with downcast contemplative eyes in the contemplative mode. Whereas the Shwetambar tradition depicts that the idols of Tirthankar as wearing lion cloth, decked with jewels and with glass eyes inserted in marble. तो इस हिसाब से ध्यान में रखना। फिर हम बात करते हैं स्क्रिप्चर के बारे में। यहाँ पर मैंने आपको स्क्रिप्चर के ऊपर बहुत पहले सब कुछ बताया हुआ है, तो वो आपको ध्यान में रहेगा।
उसके बाद टर्म्स यूज फॉर हेगियोग्राफी, के अपने धर्म ग्रंथों को ये क्या नाम देते हैं, यहाँ पर वो नाम देते हैं पुराणास के नाम से, हिसाब से वो नाम देंगे चरित के हिसाब से, पर ये आपको ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है, इसको आप छोड़ सकते हो। Mode of accepting the food, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है दो की आपको ध्यान में रखना है। अगर हम दिगंबर्स की बात करें तो वो किसी भी दिन की शुरुआत करने से पहले या फिर जब वो खाना मांगने जाएंगे तो एक संकल्प लेंगे कि मैं इसी घर से या फिर इस व्यक्ति से खाना लूंगा। अगर तो उस व्यक्ति से खाना मिल जाए तभी वो खाएंगे, अगर नहीं मिलेगा तो वो अगले दिन के ऊपर जाएंगे, उस दिन वो खाना बिल्कुल भी नहीं खाएंगे। मतलब कि अपने संकल्प को अगर पूरा होगा तभी उनको खाना मिलेगा, अगर उनका संकल्प पूरा नहीं होगा तो उनको खाना नहीं मिलेगा। तो ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है दिगंबर और श्वेतांबर्स के बारे में कि दिगंबर्स एक तरह से ही, एक बारी एक घर से ही खाना मांग सकते हैं। But on the other hand side Shwetambars की बात करें, so they these monks can collect their food from different houses, एक से ज्यादा बार भी, एक से ज्यादा घरों से भी वो खाना मांग सकते हैं। ये बहुत बड़ा डिफरेंस है। सो दिगंबर्स की बात करें, they accept the food while standing and with the help of knotted upturned palms and in one house only where their sankalp is fulfilled. तो ये इतनी डिटेल में कर, कवर करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ इतना ही ध्यान में रख लेना। जो दिगंबर्स हैं वो सिर्फ एक घर से खाना मांगेंगे। अगर हम श्वेतांबर्स की बात करें तो वो एक से बहुत सारे ज्यादा घरों से खाना मांग सकते हैं, इतना बेसिक। पोजेशंस एंड रिनाउंसमेंट, तो मैंने आपको बताया था कि दिगंबर्स बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट हैं और वो ज्यादा से ज्यादा पोजेशंस को अपने से दूर रखना चाहते हैं। तो इसी वजह से जो दिगंबर जैन मंक्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ दो तरह के पोजेशंस अपने पास रखते हैं। सबसे पहले तो है राजोहरना, एक झाड़ू होता है ताकि जब वो चलेंगे रास्ते के ऊपर, जितने भी उनके रास्ते में कोई भी जीव जंतु आएगा, कोई भी कीड़े मकोड़े आएंगे तो वो उसको दूर कर सके, क्योंकि जो सबसे बड़ा धर्म है वो है नॉन, नॉन वायलेंस का, कि किसी को भी कोई जो हानि है वो ना हो। सो राजू हरना which is a small peacock feather broom for brushing insects away, और दूसरा है कमंडलु, this is a wooden water pot for hygiene. तो सिर्फ एक वुडन वाटर पॉट है और एक झाड़ू है जो कि दिगंबर्स रख सकते हैं। On the other hand side अगर हम श्वेतांबर्स की बात करें तो इनके पास है चौदह पोजेशंस, वो वेरियस है जैसे कि लाइन क्लोथ वगैरह वगैरह। तो आपको सिर्फ इतना बेसिक ध्यान में रखना है। तो उसके बाद कुछ कुछ इंपॉर्टेंट, जैसे मैं वेरियस नोट्स के थ्रू जा रहा था तो कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, तो अगर आप ध्यान में रख लेंगे तो बहुत अच्छा होगा कि आपका कल को कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन आएगा तो वो सही हो जाएगा। अगर हम दिगंबर्स की बात करें तो यहाँ पर एक लाइन थी कि earliest record of Digambar belief is contained in the Prakrit Sutapuda. तो अभी तक मैंने आपको लगभग दस अर्लीएस्ट जो लिटरेचर है उनका नाम करवाया है, एक उसमें ऐड कर लेना सुतापुदा, कल को आ जाए किस धर्म से रिलेटेड है तो JAINISM धर्म से। ये भी ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है कि श्वेतांबर्स हैं या फिर दिगंबर्स हैं। सुतापुदा ऑफ कुंदा कुंदा, ये नाम भी आपको ध्यान में रखना है, कुंदा कुंदा। सिर्फ दो चीजें बता रहा हूं। उसके अलावा श्वेतांबर्स और दिगंबर्स के बीच में एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस ये भी है, Shvetambars follow the preachings of Parshvanath, that is they believe in only four restraint, और जो दिगंबर्स हैं, sorry, that is they believe in only four restraint except Brahmacharya to be followed to attain Kaivalya. On the other hand side Shvetambars की बात करें तो वो हमारे पास जो फिफ्थ भाव है जो कि है ब्रह्मचर्य का, उसको भी मानते हैं। तो यहां पर मैंने आपको क्या इंपॉर्टेंट चीज बताई है, यहां पर थोड़ी, अ, कंफ्यूजन, कंफ्यूजिंग है कि अगर हम श्वेतांबर्स की बात करें तो वो सिर्फ चार वॉज को मानते हैं, और अगर हम दिगंबर्स की बात करें तो ये पांच के पांच वॉज को मानते हैं। पांचवा वो कौन सा था? ब्रह्मचर्य का, जो कि लॉर्ड महावीरा के द्वारा एड ऑन किया गया था। ये यहाँ पर दिगंबर्स और श्वेतांबर्स इंटरचेंज हुआ पड़ा है तो उस वजह से गलती है, पर आपको सिर्फ इतना ही ध्यान में रखना है। ऑल्दो इसमें से क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, पर फिर भी एक बार के लिए आप ध्यान में रख लेना। Shvetambar tradition of JAINISM indicates five eternal substances in existence, soul वगैरह वगैरह, अनलाइक दिगंबर्स। पर ये बहुत ही ज्यादा डिटेल में चले जाएगा, आप इसको छोड़ के जा सकते हैं, क्योंकि अगर मान लीजिए बाकी सारी चीजें एग्जॉस्ट हो जाएं तब ज-, जो UPSC है इतनी ज्यादा डिटेल में जाएगी, जब तक बाकी जो और टॉपिक्स हैं JAINISM के अंदर वो जब तक एग्जॉस्ट नहीं होंगे तब तक यहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। अगर आप पेपर के पैटर्न को समझेंगे ना, अगर आप देखेंगे कि किस हिसाब से UPSC क्वेश्चन पूछती है, तो विद द टाइम जो डिफिकल्टी लेवल है किसी भी टॉपिक का वो इंक्रीज होता जाता है। एक चीज को उठा के जब वो उसमें जो डिफिकल्टी लेवल है एग्जॉस्ट होगा तब वो दूसरी चीज के ऊपर जाएंगे। पर क्योंकि अभी के लिए इस दिगंबर्स और श्वेतांबर्स के ऊपर बहुत जो इजी क्वेश्चन है वही नहीं पूछे गए थे, तो यहां से क्वेश्चन कल को पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी ना के बराबर है। सो यहां पर जो मैंने आपको बताया था कि दिगंबर्स के बारे में, उनके आगे जो वेरियस सबसेक्ट है, बिस पंथा, तेरा पंथा, तराना पंथा, तो सिर्फ आपको इतना नाम ही ध्यान में रखना है। ऑल्दो यहाँ पर मैंने आपको सारे का सारा जो इसकी एक्सप्लेनेशन है कि बिस पंथास और तेरा पंथास के बीच में क्या डिफरेंस है, इनको क्यों अलग से सबसेक्ट माना जाता है, कि जैसे आप एक देखोगे कि कोई पूजा कर रहा है, कोई आरती कर रहा है, तो उसके दौरान वो जो प्रसाद है वो चढ़ा रहे हैं, कोई नहीं चढ़ा रहा, बस ये बेसिक डिफरेंस है, पर आपको उसकी डिटेल में जाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। यहां से सिर्फ आपको इतना ध्यान रखना है कि जो बिस पंथास हैं इनके जो धर्म गुरु हैं तीर्थंकरास के अलावा वो है भट्टरकास। तो कल को आ जाए कि भट्टरकास किस धर्म से रिलेटेड है, किस धर्म को बिलोंग करते हैं, तो उसका आंसर होगा JAINISM। बस इतना ध्यान रखना है इस पूरे पेज में से, बिस पंथा एंड भट्टरकास ये दिगंबर्स के अंदर सबसेक्ट को बिलोंग करते हैं, बस इतना।
उसके बाद हम बात करें बिस पंथास के बाद हमारे पास है तेरा पंथा, सिर्फ इतना ध्यान में रख लेना। उसके बाद है हमारे पास तराना पंथा और समाया पंथा। <clears throat> तीन हम इंपॉर्टेंट कर चुके हैं, सिर्फ और सिर्फ नाम को ध्यान में रखना है, उसके अलावा कुछ भी नहीं। पर अगर दो या तीन साल बाद इसमें से जो इजी क्वेश्चंस है वो एग्जॉस्ट हो चुके हों तो इनको डिटेल में कर लेना, तब तक आपको करने की जरूरत नहीं है। उसके अलावा हमारे पास कुछ, कुछ और है, गुमाना पंथा एंड तोता पंथा। तो टोटल हमारे पास दिगंबर सबसेक्ट के अंदर पांच है जो अभी हमने कवर किए हैं, पांच ये। और अगर हम जब श्वेतांबर के अंदर जाएंगे, स्थानकावासी, मूर्ति पूजकास और तेरा पंथी वहां पर है तीन, तो टोटल हमारे पास आठ सबसेक्ट हैं। सिर्फ आपको आठ ही याद करके जाने हैं, और अगर आठ भी नहीं करने तो जो दिगंबर्स के इंपॉर्टेंट तीन है वो ध्यान में रख जाना, और जो श्वेतांबर्स के इंपॉर्टेंट दो हैं सिर्फ वही ध्यान में रख जाना, उसके अलावा कुछ भी नहीं। तो सबसे पहले मूर्ति पूजका, स्थानकावासी, इनमें से क्वेश्चन पूछा जा चुका है। उसके अलावा जो एक और है वो है तेरा पंथीस। तो वहां पर देखो, वहां पर तराना पंथीस था, इस हिसाब से जो नाम है वो कंफ्यूजिंग है, यहाँ पर तेरा पंथीस है, तो सिर्फ इतना याद रख लेना, याद करवाने के लिए कह रहा हूं कि जो सॉरी कि जो तेरा पंथीज है वो किसका पार्ट है, वो है पार्ट श्वेतांबर्स का। बस इतना याद रख लेना, कल को तराना पंथी आ जाए तो याद रखना काफी ज्यादा कंफ्यूजिंग हो जाता है, तो आपका गलत नहीं होना चाहिए। तो यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हैं जो कि आपको ध्यान में रखने हैं। सबसे पहले बर्सडीज, जो कि है Jaina monastic establishment. Then we have Pudgala. Pudgala का मतलब होता है JAINISM के अंदर aggregate of atoms which have form, colour, taste, sense and can be touched and felt. Then we have Gunasthas, stage of stages of purification, and last में हमारे पास मगधा। इसके ऊपर क्वेश्चन पहले पूछा भी गया है कि मगधा का स-, अ, मतलब क्या है। So with respect to cultural history of India, the memorising of chronicles, dynastic histories and epic tales was their profession. तो एक कम्युनिटी होती थी मगधा, और उनका प्रोफेशन था कि जितने भी ये स्टोरी है पूरी, मान लो जी डायनेस्टिक हिस्ट्री है, उसको याद रखना, वो किस प्रोफेशन या फिर किस कम्युनिटी का पार्ट था, मगधा कम्युनिटी का, बस इतना। तो सालेखाना ये जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ये मैं आपको सारा एक्सप्लेन कर चुका हूं, ऑलरेडी डन। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो कि है प्रतिक्रमण। अब प्रतिक्रमण ऐसा एक कंसेप्ट मैंने आपको बुद्धिज्म के अंदर भी करवाया था, मैं आशा करता हूं आपको ध्यान में होगा।
कि वहाँ पर था कि जब भी रेनी सीजन के दौरान बुद्धिज्म जो बुद्धिस्ट मॉन्क्स है वो एक जगह के ऊपर रहेंगे, पूरे महीने में जो भी उनने गुनाह किए होंगे तो अपनी जो कम्युनिटी के सामने आके वो सबसे क्षमा मांगेंगे, अपने जो गुनाह है उनको बताएँगे। तो आपको मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना है कि उस शब्द का नाम क्या है। उसी तरह का एक कंसेप्ट है वो की है प्रतिक्रमण। It is a process during which Jainas repent for their sins during their daily life and remind themselves not to repeat them. तो उसका मतलब है प्रतिक्रमण। प्लीज इसको ध्यान में रखिएगा। उसके बाद हमारे पास JAINISM के अंदर इंपॉर्टेंट सिंबल्स हैं जिसको कहा जाता है अष्टमंगला, पर यह आपको याद नहीं रखने। अगर कल को आ जाए कि JAINISM के अंदर आठ इंपॉर्टेंट सिंबल्स हैं अष्टमंगला, तो वो जो स्टेटमेंट है वो एकदम सही होगी, बस इतना ध्यान में रख लेना, उससे ज्यादा करने की जरूरत नहीं है। ऑल्दो ये मैंने आपको नोट्स में सारा कुछ दे दिया है, पर ये याद नहीं रखना, फिर दोबारा से कह रहा हूं, ये सिर्फ नोट्स पॉइंट ऑफ व्यू से है, उससे ज्यादा नहीं है। हाँ, एक इंपॉर्टेंट चीज जो कि आपको ध्यान में रखनी है, जो मैंने आपको बताया था कि एक है महाव्रता जो कि है जैना मंक के लिए, और दूसरों के लिए है अनुव्रता। यहाँ पर जो ले पीपल है, जो ले फॉलोअर्स है JAINISM के, उनको कहा जाता है श्रावक्स या फिर श्राविकास। ये जो दो शब्द हैं इनको ध्यान में रख लीजिएगा, बस इतना। तो JAINISM से जुड़ी हुई जो इंपॉर्टेंट केव्स हैं, जहाँ से कल को क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि which of these caves are related to JAINISM in India, तो ये इंपॉर्टेंट जितने भी केव्स हैं सारी मैंने आपको एक जगह के ऊपर लिख दी है। प्लीज रट्टा मार लेना, ये ना हो कि कल को इतना सारा कराने के बाद क्वेश्चन यहाँ से आ जाए और सारी मेहनत जो है उसके ऊपर पानी फिर जाए, तो प्लीज इसका रट्टा मारना। इलोरा केव्स के अंदर आपको पता है JAINISM से रिलेटेड चीजें हैं। यहाँ पर ऑल्दो तीनों ही धर्म बुद्धिज्म, JAINISM एंड हिंदुइज्म तीनों से रिलेटेड है। देन वी हैव मंगी तुंगी केव्स, ये ज्यादातर बच्चों को नहीं पता होता, महाराष्ट्र के अंदर है। Then we have Gajapantha caves, Maharashtra के अंदर ही। उदयगिरी खंडगिरी केव्स, ये आप सबको पता होगा, उड़ीसा के अंदर। Then we have Hathi Gumpha caves Orissa में, एंड लास्ट में सीतना वासल केव्स तमिलनाडु के अंदर। तो सिर्फ छह केव्स हैं, इसको रट्टा मार देना, यहां से क्वेश्चन पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है, ठीक है। तो लास्ट में जो बुद्धिज्म है वो भी इसी तरह से इन डिटेल कवर किया गया था। अगर आपने बुद्धिज्म कवर नहीं किया है, JAINISM आप पहली बार मेरे से कर रहे हैं, तो प्लीज़ इसको जाके भी देख जाना। बुद्धिज्म JAINISM इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कल्चर के, तो आपको काफ़ी ज़्यादा सहायता मिलेगी। लास्ट में कोर्स के बारे में थोड़ी सी डिटेल्स। तो कल से हमारा थर्ड ऑफ अप्रैल से modern Indian history का, जो कोर्स है वो शुरू होने जा रहा है। तो हर एक चीज़ को पॉइंटर फॉर्म में एक स्टोरी के बाद मैं आपको बता दूंगा कि ये कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, क्योंकि हिस्ट्री कई बार ऐसा होता है कि हर एक चीज़ पढ़ने के बाद ये लगता है कि याद नहीं है या फिर नोट्स कंपाइल्ड नहीं होते। तो उस हर एक चीज़ को अगर आप चाहते हैं हिस्ट्री को अच्छे से करना तो आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। थर्ड से हमारे पास मॉडर्न हिस्ट्री शुरू होगी, देन फोर्टीन से हमारे पास ancient medieval art and culture होगा। हर एक चीज़ को मैं कवर करने की कोशिश करूंगा और आप बिल्कुल भी निराश नहीं होंगे अगर आप इस कोर्स का पार्ट बनते हैं। So the pricing is rupees one seven double nine, अठारह सौ का पूरा कोर्स है, पूरी इंडियन हिस्ट्री का जो भी Prelims पॉइंट ऑफ व्यू से आपको पता होनी चाहिए। तो मैं आशा करता हूँ अगर आप हिस्ट्री को और ज़्यादा इंप्रूव करना चाहते हैं तो आप इस कोर्स को चेकआउट करेंगे। पर इन केस आप कोर्स का नहीं भी पार्ट बनते तो मैं इतना सिर्फ आपको कहूँगा कि देखिए बहुत कम टाइम रह चुका है, अच्छे से चीज़ों को कवर कर लेना, ये ना हो कि बाद में आप पछताते रहें, क्योंकि मैंने बहुत बच्चों को देखा है कि वो पहले तो बहुत अच्छे से पढ़ेंगे पर विद द टाइम जाते जाते उनका जो मोमेंटम है वो लूज हो जाएगा और कुछ आखिरी के हफ्तों में वो उस नाकामयाबी की वजह से प्रीलिम से बाहर हो जाते हैं। तो देखो ये जो पूरी जर्नी है ये ऑल्दो मैराथन है, पर ये इस मैराथन का ये लास्ट लेग है एक तरह से। Prelims के अंदर जो Prelims के एक दो महीने पहले रह जाएंगे तो उसके अंदर आपको बहुत तेज़ी से भागना है। अब वो टाइम आ चुका है जब आपको अपने डिस्ट्रैक्शंस को दूर करना है, अपने आप को समझाना है कि this is a period of do और डाई, कि अगर हो जाएगा तो वेरी वेल एंड गुड, अगर नहीं होगा तो एक साल का बहुत लंबा टाइम पीरियड हो जाता है। और अगर एक बार भी Prelims क्लियर हो जाता है ना तो इंसान को बहुत ज़्यादा मोमेंटम मिलता है, उसका जो ईगो है वो बहुत ज़्यादा बूस्ट होती है कि हाँ मैं कुछ कर सकता हूँ। तो मैं आपसे हाथ जोड़ के विनती करता हूँ, देखो ये जो पूरी तैयारी है बहुत मुश्किल है, इसको पाँच साल का या फिर बहुत सारे सालों का प्लान बना के मत चलो, मैक्सिमम दो साल इसके अंदर लगाओ। अगर हो रहा है वेरी वेल एंड गुड, अगर नहीं हो रहा आपको बाकी एवेन्यूज को खोजना पड़ेगा। और ये तभी पॉसिबल होगा अगर आप पहले दो अटेम्प्ट्स के अंदर अपना सौ परसेंट जोर लगा दोगे। आप में से अगर कोई बंदा बच्चा तीसरे चौथे अटेम्प्ट में है या दूसरे में भी है तो आपको पता होगा कि आपने पहले कुछ अटेम्प्ट्स में पूरा जोर नहीं लगाया, जिस वजह से आपके हमेशा ये दिल में रहता है कि शायद हो सकता है अगले अटेम्प्ट में के अंदर मैं सौ परसेंट जोर लगा दूं और मैं अफसर बन जाऊं। पर अगर आज नहीं होगा तो कभी भी नहीं होगा, इसको हमेशा ध्यान में रखना। उसके अलावा देखो अभी मैंने JAINISM को कवर कर दिया, बुद्धिज़्म कवर कर चुका हूँ, उसी तरह से को-, कोशिश करूंगा कि कल्चर के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो मैं कवर कर दूं सब आपके लिए। तो कमेंट सेक्शन में मेरे को बताना कि जो जो आपको चाहिए, जो टॉपिक्स मैं कवर करूं अगले कुछ आने वाले टाइम्स में, तीन चार हफ्ते में, ताकि आपकी ज़्यादा से ज़्यादा सहायता हो सके, तो मैं आपके लिए करने की कोशिश करूंगा। उसके अलावा ये जो पूरा JAINISM अगर आपको अच्छा लगा हो, बुरा लगा हो, तो प्लीज़ एक बार अपने कमेंट सेक्शन में लिख देना। अगर तो अच्छा लगेगा तो अगर अच्छा लिख दोगे तो मेरा जो हौसला है वो बढ़ेगा, अगर बुरा भी लिखोगे तो सच मानना मेरे को हमेशा ये होता है कि किस तरह से मैं अपने आप को इम्प्रूव करते हुए बच्चों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा जो उनकी मदद है, जो उनको ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प प्रोवाइड कर सकता हूँ। मैं कभी भी किसी कमेंट को बुरी तरह से नहीं लेता, क्योंकि अल्टीमेटली इसी तरह से मैं इम्प्रूव करूँगा।
तो मैं आशा करता हूँ आज का ये जो लेक्चर था, ऑल्दो सॉरी थोड़ा बड़ा हो गया, JAINISM को मैंने बहुत डिटेल में समझाने की कोशिश की, पर इन डिटेल है, टू द पॉइंट है। किसी भी वेबसाइट को खोल लेना, किसी भी नोट्स को उठा के देख लेना, हर एक चीज़ कवर्ड मिलेगी, क्या चीज़ पढ़नी है क्या छोड़नी है। अगर इससे बाहर क्वेश्चन आ जाएगा तो छोड़ के आ जाना, मेरे को याद कर लेना। अगर कल को आप इस वजह से बाहर होगे तो मेरे को आके पकड़ लेना, ये मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ। लास्ट में शायर से, शायरी से मैं ख़त्म कर देता हूँ। सबको मिल जाएगी मंजिल ये ज़रूरी तो नहीं, ज़िंदगी राह सफ़र है यूँ ही चलते रहना, तुम चिरागों की तरह राह में जलते रहना, हर अंधेरे को जालों में बदलते रहना। अलविदा।